नमस्कार दोस्तों, Agro Gold HD के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम शुरुआत करने वाले हैं Bsc agriculture exam 2021-22 all semester objective question answer in Hindi. तो दोस्तों, इसमें हम जो है 50 क्वेश्चंस करवाने वाले हैं और सभी जो हैं क्वेश्चंस बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। अगर आप Bsc agriculture के छात्र हैं और Bsc agriculture से पढ़ाई कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। और साथ में ही दोस्तों, आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पर जो है objective question answers हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं आज के क्वेश्चंस क्या हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर आपका पहला क्वेश्चन है, प्रदर्शन विधि के जनक हैं। तो इसमें आपके प्रश्न नंबर एक का राइट आंसर आपका है option number D, Seaman A Knapp. चलिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न से कौन सा वीएम कवक है? तो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा जो है क्वेश्चन नंबर दो का ए वाला ऑप्शन, लोमस स्पीसीज। चलिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, आलू में स्तंभ कैंकर एवं काला पंडीदार सल्कावृत का कारक है। तो इसमें ऑप्शन हो जाएंगे दो कवक, एक कवक एवं एक जीवाणु, एक कवक, एक कवक एवं एक विषाणु। तो इसमें दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थ्री का ऑप्शन नंबर सी, एक कवक। चलिए दोस्तों, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चार, मूली एवं गोभी के बीच पहला अंतर जेनेरिक संकर बनाया गया था। तो इसमें आपका दोस्तों सही आंसर जो हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन नंबर डी वाला आंसर सही हो जाएगा, कार्पेको सन 1927 ने। चलिए दोस्तों, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। Question number five, Tritium aestivum के भ्रूणपोष में गुणसूत्रों की संख्या होती है। तो इसमें दोस्तों चौवालीस, तिरसठ, पैंसठ या फिर सड़सठ। तो इसमें आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फाइव का बी वाला, तिरसठ। चलिए दोस्तों, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। ग्लिरिसीडिया स्पेसीज का उपयोग होता है। तो दोस्तों इसमें आपका राइट आंसर जो है वो हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का बी वाला, हरी पर्ण खाद के रूप में। चलिए दोस्तों, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, मॉलिब्डेनम के कमी से होता है। तो दोस्तों इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा सेवन का ए वाला, यानी कि फूल गोभी में हुइल पुच्छ। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। मैग्नीशियम एक अविभाग है। तो इसमें आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा क्वेश्चन नंबर आठ का ए वाला, क्वेश्चन नंबर आठ का सी वाला, पर्णहरित का। चलिए दोस्तों, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं।
जैविक नियंत्रण में न्यूक्लियोपॉलीहाइड्रो वायरस एनपीवी का प्रयोग किया जाता है। तो इसमें आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा नाइन का ए वाला, चना फली छेदक के लिए। चलिए दोस्तों अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। धान एवं आलू के लिए नत्रजन उर्वरक के किस रूप को प्राथमिकता देंगे? नाइट्रेट, अमोनिया, नाइट्राइट, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें दोस्तों आपका राइट आंसर जो हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टेन का राइट आंसर है बी वाला, अमोनिया। चलिए दोस्तों अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, अल्प प्रदीप्त काली पौधा पौधों एस डी पी में पुष्पन होगा जब रातें अल्पकालीन हो, दिन दीर्घकालीन हो, रातें दीर्घकालीन हो या इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, रातें दीर्घकालीन हों। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह, छिड़काव के लिए यूरिया की अधिकतम सांद्रता सीमा होगी सिक्स परसेंट, एट परसेंट या फिर फोर परसेंट, इस तरह की कोई सीमा नहीं। तो इसमें दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर बारह का ऑप्शन नंबर ए सिक्स परसेंट। चलिए दोस्तों अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह, मृदा में नमी की मात्रा बढ़ाने पर मृदा की ऊष्मीय चालकता घटेगी, बढ़ेगी, कोई परिवर्तन नहीं होगा या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें दोस्तों आपका राइट आंसर जो है वो हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तेरह का बी वाला ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा, यानी कि बढ़ेगी। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। उच्च कार्बनिक पदार्थ से युक्त भारी मृदा की ऊष्मीय चालकता होगी, कम अधिक कोई संबंध नहीं, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें दोस्तों आपका जो राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर चौदह का हो जाएगा राइट आंसर ए वाला, यानी कि कम चालकता जो है वो कम होगी। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, वी एल डब्ल्यू की बहुउद्देशीय अवधारणा दी गई। तो इसमें दोस्तों आपका राइट आंसर जो हो जाएगा, प्रश्न है वी एल डब्ल्यू की बहुउद्देशीय अवधारणा दी गई। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा इटावा अग्रगामी योजना। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह, प्रचुर खनिज की उपस्थिति से काली मृदा का रंग काला होता है। ऑप्शन है जस्ता, तांबा, मैग्नीज या फिर एल्यूमिनियम। प्रश्न है प्रचुर खनिज की उपस्थिति से काली मृदा का रंग काला होता है। तो इसमें दोस्तों आपका राइट आंसर जो है वो हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सोलह का ऑप्शन नंबर सी, मैग्नीज। चलिए दोस्तों अब अगला क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर है सत्रह, पूरक वृक्ष शब्दावली पौधरोपण व्यवस्था से जुड़ा है। वर्गाकार व्यवस्था, विकर्ण व्यवस्था, समोच्च परिरेखा व्यवस्था या फिर षट्कोणीय व्यवस्था। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी वाला, यानी कि फर्स्ट कोणीय व्यवस्था। चलिए दोस्तों अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह, रस चूसक कीटों हेतु कौन सा विष समूह उपयुक्त है? आमाशय विष, विष चारा, दैहिक सर्वांगी विष या फिर स्पर्शी विष। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जो हो जाएगा क्वेश्चन नंबर अठारह का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि दैहिक सर्वांगी विष। चलिए दोस्तों अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, जीवाणुओं को मारने वाले विषाणु कहलाते हैं प्रतिजैविक या फिर जीवाणुभोजी, ए तथा बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का दोस्तों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी वाला, यानी कि जीवाणुभोजी। तो चलिए दोस्तों अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। लाल मृदा में लाल रंग का कारण है। तो इसमें दोस्तों आपका जो राइट आंसर है ट्वेंटी का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि लोहे का व्यापक प्रसरण। चलिए दोस्तों अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, दसवीं पंचवर्षीय योजना में भारतीय अर्थव्यवस्था में वार्षिक वृद्धि दर का तय लक्ष्य था nine percent, eight percent, ten percent या फिर इलेवन परसेंट। तो इसका दोस्तों राइट आंसर आपका हो जाएगा ट्वेंटी वन का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि टेन परसेंट। चलिए दोस्तों अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। ट्वेंटी टू, बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था। तो इसमें दोस्तों आपका राइट आंसर जो हो जाएगा वो है ट्वेंटी टू का राइट आंसर बी वाला हो जाएगा, उन्नीस जुलाई सन उन्नीस सौ उनहत्तर को। तो चलिए दोस्तों अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। नियमित बाजार सुनिश्चित करते हैं खरीद मूल्य, समर्थन मूल्य, पारिश्रमिक मूल्य या फिर उचित मूल्य। तो इसमें दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला, यानी कि उचित मूल्य। चलिए दोस्तों अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। गन्ने में नत्रजन युक्त उर्वरकों के अधिक उपयोग से प्रकोप बढ़ जाता है, सफ़ेद मक्खी का या फिर तना छेदक का या फिर पायरिल्ला का, इनमें से कोई नहीं। कौन सा ऑप्शन दोस्तों इसमें राइट होगा? गन्ने में नत्रजन युक्त उर्वरकों के अधिक उपयोग से प्रकोप बढ़ जाता है। तो इसमें दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी फोर का जो है सी वाला, यानी कि पायरिल्ला का। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। रोडेंट में आते हैं चूहे एवं छछूंदर, चूहे एवं गिलहरी, चूहे एवं गिलहरी एवं छछूंदर या फिर चूहे। प्रश्न है दोस्तों रोडेंट में आते हैं, तो इसका दोस्तों राइट आंसर जो है हो जाएगा 25 का सी वाला, यानी कि चूहे, गिलहरी एवं छछूंदर। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, करनाल बंट प्रकोपित खेत में दुर्गंध आने का कारण है। तो दोस्तों इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा 26 का ऑप्शन नंबर बी, या यानी कि ट्राई मिथाइल एमीन। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। मृदा में जस्ते की विषाक्तता कम करने के लिए मिलाते हैं। तो इसमें दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा 27 का ऑप्शन नंबर ए वाला, यानी कि सुपर फास्फेट। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। विशीर्षीकरण एवं विश्रांगीकरण प्रकार है पुनिंग के, मुकुलन के, ट्रेनिंग के या फिर कलम बांधने के। तो इसमें दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा 28 का बी वाला, यानी कि यानी कि मुकुलन के। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 29, प्रसार शिक्षण विधियों के उपयोग के आधार पर कौन सी समूह संपर्क विधि नहीं है? तो इसमें दोस्तों ऑप्शन दिए गए हैं संगोष्ठी, खेत भ्रमण, फ्लैशकाई या फिर प्रदर्शनी, प्रदर्शन। तो इसमें आपका दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा 29 का सी वाला ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा, यानी कि फ्लैशकाई। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। एकीकृत ग्राम विकास कार्यक्रम की मूल इकाई है। इसमें ऑप्शन दिए गए हैं एक गांव या फिर एक सामुदायिक विकास खंड या एक परिवार या एक जिला। तो इसमें दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा तीस का ऑप्शन नंबर सी वाला, यानी कि एक परिवार। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। कृषि मूल्य आयोग की स्थापना हुई थी सन उन्नीस सौ उनहत्तर में या फिर सन उन्नीस सौ इकसठ में या फिर सन उन्नीस सौ पैंसठ में या फिर सन उन्नीस सौ साठ में। तो इसका दोस्तों राइट आंसर जो है हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी वाला, यानी कि सन उन्नीस सौ पैंसठ में इसकी स्थापना हुई थी। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, वर्ष सन उन्नीस सौ अड़सठ में डॉक्टर हरगोविंद खुराना को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। दोस्तों इसका राइट आंसर जो हो जाएगा थर्टी टू का, इसमें आपका सही आंसर जो है दोस्तों वो हो जाएगा बी वाला, यानी कि अनुवांशिक कूट के लिए। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। शुद्ध वंश क्रम है, तो इसमें से आपका शुद्ध वंश क्रम कौन सा हो जाएगा दोस्तों? तो इसमें आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा थर्टी थ्री का ऑप्शन नंबर ए वाला, यानी कि समांगी एवं समयुग्मजी।
चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, ग्लाइकोलिसिस का अंतिम उत्पाद है। तो इसमें आपका दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा थर्टी फोर का जो सही आंसर है वो दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला, यानी कि पायरुविक अम्ल। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, संकर कपास के जनक हैं। तो इसमें आपका दोस्तों जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर, क्वेश्चन नंबर पैंतीस का option number C, C T Patel. चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। जीन प्रारूपों की अनुकूलता बढ़ती है। इसमें दोस्तों आपका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा थर्टी सिक्स का ऑप्शन नंबर सी वाला, यानी कि पुंज विधि द्वारा। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रतीप संकरण विधि में ग्राह्य जनक को कहते हैं। तो इसमें आपका दोस्तों ऑप्शन दिए गए हैं आवर्ती जनक, अनावर्ती जनक, दाता जनक या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा थर्टी सेवन का दोस्तों ऑप्शन नंबर ए वाला। चलिए दोस्तों अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। नरबंधता बढ़ती है अंतः प्रजनन से या बाह्य प्रजनन से या समांगता से या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें दोस्तों आपका जो राइट आंसर है थर्टी एट का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि समांगता से। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। स्वस्थानिक संरक्षण में जनन द्रव्य का संरक्षण किया जाता है जीन बैंक में, प्राकृतिक अवस्था में या फिर ए तथा बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका दोस्तों राइट आंसर जो है वो हो जाएगा अब क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का ऑप्शन नंबर बी, यानी कि प्राकृतिक अवस्था में। चलिए दोस्तों अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चालीस, भूमि की नमी मापी जाती है हाइग्रोमीटर द्वारा, पोटोमीटर द्वारा, टेंसियोमीटर द्वारा या फिर रेन गेज द्वारा। तो इसमें दोस्तों आपका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा क्वेश्चन नंबर चालीस का टेंसियोमीटर द्वारा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी वाला आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। चलिए दोस्तों अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, संश्लिष्ट प्रजाति को कायम रखने के लिए करते हैं स्वपरागण, मुक्त परागण, शीर्ष पर संकरण या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसमें दोस्तों आपका राइट आंसर जो है वो हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन का ऑप्शन नंबर ए, यानी कि स्वपरागण। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फोर्टी टू, मुक्त परागित समष्टि को कहते हैं। तो इसमें दोस्तों आपका जो राइट आंसर हो जाए है वो हो जाएगा फोर्टी टू का ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ये सभी।
चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। 43, बिंदु स्राव का कारण है मूल दाब, प्रकाश संश्लेषण, परासरण या फिर वाष्पोत्सर्जन। तो इसका दोस्तों राइट आंसर है वो हो जाएगा 43 का ऑप्शन नंबर ए वाला, मूल दाब। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन 44, मेंडेलियन समष्टि का अर्थ है। तो इसमें आपका राइट आंसर जो है दोस्तों वो हो जाएगा 44 का ऑप्शन नंबर सी। चलिए दोस्तों अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि मूल्य में परिवर्तन एक परसेंट हो और मांग में परिवर्तन एक परसेंट हो तो मांग कहलाएगी लोच या फिर पूर्ण लोच या फिर अलोच या फिर इकाई लोच। तो इसमें दोस्तों आपका राइट आंसर जो है वो हो जाएगा 45 का ऑप्शन नंबर डी वाला, यानी कि अलोच। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि विस्थापन अनुपात मूल्य अनुपात के बराबर है तो लागत अधिकतम होगी, न्यूनतम होगी या फिर बढ़ेगी या फिर घटेगी। तो इसका दोस्तों राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, न्यूनतम होगी। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 47, गेहूं के शिथिल कंडवा के नियंत्रण के लिए बीजोपचार होता है कैप्टान से या थीरम से या विटावैक्स से या एगेलॉल से। तो इसमें दोस्तों आपका राइट आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला, वीटावैक्स से। अब अगला क्वेश्चन है, डायमंड बैक मोथ कीट है तो मटर का या फिर टमाटर का या फिर फूल गोभी का या फिर लौकी का। तो इसमें दोस्तों आपका राइट आंसर जो हो जाएगा डायमंड बैक मोथ का कीट है। तो इसमें आपका राइट आंसर जो है वो 48 का सी वाला हो जाएगा, फूल गोभी का। चलिए दोस्तों अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। 49, उत्तक क्षय शब्दावली संकेत करती है कोशिकाओं के मृत होने को, अंगमारिता या फिर कुंचन या फिर क्षीणता। तो इस प्रश्न का दोस्तों आपका राइट आंसर जो है वो हो जाएगा कोशिकाओं के मृत होने का, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये दोस्तों लास्ट क्वेश्चन है, तो चलिए दोस्तों ये देख लेते हैं। कौन सी कीटनाशक दवा का प्रयोग दीमक के नियंत्रण में होता है? तो इसमें दोस्तों आपका राइट आंसर जो है वो हो जाएगा अब क्वेश्चन नंबर 50 का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि क्लोरपायरीफॉस। तो दोस्तों आज की क्लास कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर लिखिए, और दोस्तों यदि कोई गलती हो गई हो तो उसके लिए क्षमा चाहेंगे। दोस्तों हम आपके लिए बेहतरीन से बेहतरीन क्वेश्चन आंसर्स लाते रहेंगे, और दोस्तों साथ में आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में।